दुनिया भर के लगभग सभी लोग अपने जीवन में ज़्यादा से ज़्यादा समय तक खुश रहना चाहते हैं, लेकिन इस बात का पता लगा पाना बड़ा ही मुश्किल भरा काम है कि कोई भी व्यक्ति या कोई भी देश कितना खुशहाल है। फिर भी कुछ ऐसे इंडिकेटर्स या फिर पैरामीटर्स हो सकते हैं जिसके माध्यम से हम बता सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति या फिर कोई भी देश कितना खुशहाल है और कितना बदहाल है। और इसको मेजर करने का जो हम काम करते हैं वो करते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क, जो कि यूनाइटेड नेशंस की एक संस्था है। तो इसका मेन काम होता है कि दुनिया भर के सभी देशों में Happiness को मेजर करना, और इसी ने हाल ही में World Happiness Report 2023 जारी की है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसी Report से जुड़ी हुई कुछ खास बातों को जानने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि आखिरकार जो ये Report तैयार की जाती है इसमें किन पैरामीटर्स का ध्यान रखा जाता है, यानी किस आधार पर हम ये तय करेंगे कि कोई भी व्यक्ति या फिर कोई भी देश कितना खुशहाल है। तो इसमें बेसिकली सिक्स पैरामीटर्स का यूज़ किया जाता है। तो जो पहला पैरामीटर है वो है जीडीपी पर कैपिटा, यानी प्रति व्यक्ति के हिसाब से सकल घरेलू उत्पाद, मतलब उस देश में कितनी इनकम है और उसको यदि हम टोटल पॉपुलेशन से यदि डिवाइड कर दें तो हमें उस कंट्री की पर कैपिटा जीडीपी मिल जाएगी। और जिस देश में जितनी ज़्यादा पर कैपिटा जीडीपी होगी तो सीधी सी बात है, ऐसा मान लिया जाता है कि वो देश ज़्यादा खुशहाल है। दूसरा इंडिकेटर होता है healthy life and life expectancy, मतलब वहाँ के लोगों का जो स्वास्थ्य हो वो बहुत ही अच्छा हो और उनकी जो एवरेज एज हो, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, वो भी काफ़ी ज़्यादा हो। सीधी सी बात है कि यदि हम हेल्दी नहीं रहेंगे तो हमारा जो ब्रेन है वो अच्छे से काम नहीं करेगा, हम लोग खुश नहीं रह पाएंगे। तो इसलिए हेल्थ का भी अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी खुशहाल देश के लिए। और तीसरा इंडिकेटर है freedom to make life choices, मतलब आप व्यक्तिगत रूप से अपने जीवन में कितने ज़्यादा आपके पास विकल्प रहते हैं कोई भी ऑप्शन चुनने के लिए। जैसे मान लीजिए टेंथ के बाद आपको कोई सब्जेक्ट लेना है तो कितने ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं, आपको कहीं पेरेंट्स का या टीचर्स का दबाव तो नहीं है। इसी तरीके से यदि आपको कैरियर में कुछ भी ऑप्शन चुनना है, जॉब से रिलेटेड या फिर बिजनेस से रिलेटेड, तो उसके लिए आपके पास ऑप्शन है कि नहीं है, या फिर आपको रिलेशनशिप में पर्याप्त मात्रा में फ्रीडम दी जाती है कि नहीं जाती है। तो यदि आपको पर्याप्त फ्रीडम है लाइफ में चॉइसेस को ढूंढने के लिए, तो इसका मतलब आप कह सकते हैं कि वो कंट्री ज़्यादा से ज़्यादा खुशहाल होगी। और Happiness को मेजर करने का जो चौथा पैरामीटर है वो है सोशल सपोर्ट। दुनिया में कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं हो सकता जिसके पास कोई भी प्रॉब्लम्स ना हो, लेकिन यदि सोसाइटी उसकी मदद करे तो काफ़ी हद तक उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो इसलिए यदि किसी एक व्यक्ति की मदद यदि पूरी सोसाइटी करती है, यानी सोशल सपोर्ट मिलता है, तो सीधी सी बात है लोगों के जीवन में खुशहाली आने की संभावना बढ़ जाती है। पांचवा जो इंडिकेटर है Happiness को मेजर करने का वो है जेनरोसिटी। जेनरोसिटी मतलब होता है दयालुता, कि वहाँ के लोग दूसरे व्यक्ति के प्रति कितने दयालु हैं। अब जो छठवां इंडिकेटर है वो है परसेप्शन ऑफ करप्शन, मतलब भ्रष्टाचार के प्रति जो लोगों की अवधारणा है वो कैसी है, इंडिविजुअली, इंस्टीट्यूशन वाइज और गवर्नमेंट के लेवल पर, कि मतलब वहाँ के लोग दूसरे व्यक्ति पर या फिर गवर्नमेंट की जो संस्था है या फिर गवर्नमेंट पर करप्शन के मामले में कितना ज़्यादा विश्वास करते हैं। यदि मान लीजिए किसी कंट्री में करप्शन ज़्यादा होगा तो सीधी सी बात है खुशहाली वहाँ कम से कम होगी, और जहाँ पे करप्शन कम होगा वहाँ पे खुशहाली होने की संभावना बढ़ जाएगी। तो यही वो छह पैरामीटर्स हैं जिसके हिसाब से हम ये तय करते हैं कि कोई भी देश कितना खुशहाल है और कितना बदहाल है। अब हम बात कर लेते हैं दुनिया की टॉप टेन happiest और टॉप टेन unhappiest country की, मतलब दुनिया के सबसे खुशहाल और सबसे बदहाल देशों की। और Happiness इंडेक्स को तैयार करने के लिए जो स्कोर है वो जीरो से लेकर टेन तक दिया जाता है, और जैसे जैसे स्कोर जीरो से टेन की तरफ बढ़ता जाएगा वैसे वैसे ये माना जाता है कि वो देश उतने ज़्यादा खुशहाल हैं। तो आप इस मैप में देखें जितने भी ग्रीन कंट्रीज़ हैं वो ज़्यादा खुशहाल हैं, और यदि हम उनमें से भी सबसे खुशहाल देश की बात करें तो वो है Finland, पहले नंबर पर है, और ये इस बार नहीं लगातार छठवीं बार पहले नंबर पर है, और इसका कुल स्कोर था 7.804। और यदि हम बात करें कि दुनिया में Finland कहाँ है वर्ल्ड मैप में, तो आप देखें एक ये यूरोपियन कंट्री है जिसका लोकेशन आपको यहाँ पास देखने को मिल जाएगा, तो यही है Finland कंट्री। इसके अलावा यदि हम दुनिया की कुछ और happiest country की बात करें तो दूसरे स्थान पर आपको डेनमार्क देखने को मिल जाएगा, तीसरे पर आइसलैंड, चौथे पर इजराइल, पांचवें पर नीदरलैंड्स, छठवें पर स्वीडन, सातवें में नॉर्वे, आठवें में स्विट्जरलैंड, नौवें में लग्जमबर्ग और दसवें में न्यूजीलैंड। तो आप यहाँ पास देखें दुनिया की टॉप टेन happiest कंट्रीज में से एट ऐसी कंट्रीज हैं जो यूरोप कॉन्टिनेंट में ही हैं। आप इस लिस्ट में यदि आप छोड़ दें यहाँ पास इजराइल को और न्यूजीलैंड को, तो ये सभी जो कंट्रीज़ हैं वो यूरोपियन कंट्रीज़ ही हैं। अब हम बात करते हैं दुनिया की टॉप टेन unhappiest country की, तो उसमें पहले स्थान पर है Afghanistan. मतलब दुनिया भर में जितने भी देश हैं उसमें सबसे कम खुशहाल जो देश है वो है Afghanistan, और इसका स्कोर था मात्र 1.859। और वर्ल्ड मैप में यदि आप इसके लोकेशन की बात करें तो आप देखें ये आपको यहाँ पास देखने को मिल जाएगा Afghanistan. इसके अलावा यदि हम दुनिया के कुछ और कम खुशहाल देशों की बात करें तो उसमें आपको देखने को मिल जाएगा दूसरे स्थान पर लेबनान, तीसरे पर सीरा लियोन, चौथे पर जिम्बाब्वे, पांचवें पर कांगो, छठवें पर बोत्सवाना, सातवें पर मलावी, आठवें पर कोमरोज, नौवें में तंजानिया और दसवें में जाम्बिया। और इस लिस्ट को भी यदि आप ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि दुनिया की टॉप टेन unhappiest countries में से एट कंट्रीज ऐसी हैं जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट से बिलोंग करती हैं। तो आप समझिए यहाँ पे Afghanistan और लेबनान ही ऐसी कंट्रीज हैं जो एशिया की हैं, बाकी जो आठ कंट्रीज हैं ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट से हैं। तो यदि हमको कॉन्टिनेंट वाइज मेजर करना हो कि सबसे happiest और सबसे unhappiest कॉन्टिनेंट कौन सा है, तो आप पाएंगे कि दुनिया का सबसे happiest कॉन्टिनेंट माना जाएगा यूरोप और सबसे ज़्यादा unhappiest कॉन्टिनेंट माना जाएगा अफ्रीका कॉन्टिनेंट। अब हम बात करते हैं कि आखिरकार किस वजह से Finland के लोग सबसे ज़्यादा खुशहाल हैं। तो ऐसे बहुत से फैक्टर्स हैं जो इस बात को तय करते हैं। तो सिक्स पैरामीटर्स तो हैं ही, उसमें आप देखिए सोशल सिक्योरिटी, मतलब लोगों को इधर पर सुरक्षा की भावना रहती है, यूनिवर्सल हेल्थ केयर है, सबको स्वास्थ्य की सुविधाएं पर्याप्त मात्रा में है, और मेन बात है यहाँ पर क्राइम रेट बहुत ही कम है। अब हम बात कर लेते हैं इंडिया की। तो इंडिया को इस Report में वन ट्वेंटी फिफ्थ रैंकिंग दी गई है आउट ऑफ 136 कंट्रीज। तो आप कह सकते हैं इंडिया भी दुनिया की one of the least happy country है पूरे World में। और आप समझिए इस Report से ये बात भी सामने आई कि भारत के जो पड़ोसी देश हैं जैसे चाइना है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है और श्रीलंका है, ये भारत से ज़्यादा खुशहाल देश है। और यदि भारत में कम खुशहाली तो इसकी कुछ वजह हैं, तो उसकी कुछ वजह आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो एक है अर्बनाइजेशन, शहरीकरण बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो जिससे जो सिटीज़ हैं बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड हो जा रही हैं, ट्रैफिक जाम की समस्या देखने को मिल जाएगी। फिर एक और कारण है राइजिंग पॉल्यूशन। शहरों में या फिर अब गांव में भी पर्याप्त मात्रा में पॉल्यूशन बढ़ते जा रहा है, जिसकी वजह से लोग अच्छे से सांस नहीं ले पाएंगे, हेल्थ केयर की प्रॉब्लम आएगी, तो उससे दिक्कत हो जाएगी। और आप देखिए कॉस्ट ऑफ हेल्थ केयर वो भी बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा यदि आप देखें तो इंडिया में आपको क्राइम्स बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाएंगे अगेंस्ट वुमेन और अगेंस्ट माइनॉरिटीज़, और यही वो कारण है जिसकी वजह से बहुत से इंडियंस हैप्पी नहीं रह पाते।